गुड मॉर्निंग ओल ओफ यू नई सोच नई दिशा में आपके एक बार फिर से इस वक्त है तो जितने भी आपके हमिरपूर बोड की तरफ से एक्जाम हो चुके हैं उनके ओड कोशन पेपर की रिविजन चली है तो जो चैनल पर पहली बार विजट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेर एंड सब्सकाब जरूर कर ले ताकि आने बाले हर वीडियो की अपरेट आपको समय समय पर मिलती रहें तो आज हम डिसकस करेंगे जो आपका जूनियर टेकनिशन फीटर का एक्जाम हुआ था 19 अगस्त 2018 को ये करवाए गया था इसमें आपके जीके के जितने भ दो भी चैलन पर पहली बार बिश्ट कर रहे हैं वो एक बार वीडियो को शेर जरूर कर दे तो चलते हैं आज के पहले कोशन की तरफ हडपा कालीन स्तलों की अधिकाज सगंता किसके किनारे पाई गई हैं राभी सतलुज सिंदु गगर बंट वंटी वन का सहयांसर बताएं तो आने वाले हैं आपके TGT कोमिशन, LT, JVT, शास्त्री, कलरक एंड जेवाइटी एंड टैट के लिए एक कोशन काफी हेलफुल होने वाले हैं तो बंट वंटी वन का सहयांसर बताएं तो बहुत हैं आपकी सिंदु C of news, right, जात कथाएं किसके समाई के बारे में कहानियों से इस बंदित हैं बंट वंटी टू, जात कथाएं किसके समाई के बारे में कहानियों से इस बंदित हैं बंट वंटी टू, बंट वंटी टू का सहयांसर बताएं तो बहुत हैं आपकी बोधिस्तव, B of news, right, चिंतन की जैन बिवस्ता निक्ट रूफ से किसके सर्द रिश्य है बंट 23 चिंतन की जैन बिवस्ता निक्ट रूफ से किसके सर्द रिश्य है बंट 23 तो बोत यह आपकी संक्यव A option is right साथ बहान राजबंश कसंताप कोन था बंट 24 साथ भान राजबंश का संताप कौन था बन्ट वन्टिफॉर तो बोथ यह आपकी शिम्मुक सी ओफ निज राय दिली का प्रत्थम सुल्तान कौन था जिसने राय तंत्र को बशा नुगत बनाने का प्रयास किया था बन्ट वन्टिफाइब दिली का प्रत्थम सुल्तान कौन था जिसने राय तंत्र को बशा नुगत बनाने का प्रयास किया था बन्ट वन्टिफाइब बोथ यह बलवन डी ओफ निज राय बीजे नगर समराज जेके अब शेश पाए जा सकते हैं बन्ट वन्टिश तो ऐसे कोशने पूछे जाएंगे आपके हिस्ट्री के तो प्लीज कोई भी पर्सन क्लास को मिशना करें मोर्निग में साथ बजे क्लास होती है अगर आपको इमाचल एक्जाम पास करना है तो एक्जाम से पहले आपको रिवीजन करना बहुत जरूरी है बन्ट वंटी सिक्स का से अंसर बताएं तो बहुत आपके हमपी में सी ओफनिज राइड रिंग फैंस किस से सबंदित है बन्ट वंटी सेवन बन्ट वंटी सेवन का से अंसर बताएं रिंग फैंस किस से सबंदित है तो बोसे आपके wraire Hynstein's A.S.N.S. किस नेता को उसकी अमुल्य सेवाओं के कारण Diamond of India के रूप में बननेत किया जाता है 28 का से answer बता है Diamond of India के रूप में बननेत किया जाता है 128 तो बोसे आपके गुपाल कृशन खोक ले A.S.N.S. निमन मैं से कौन सी पहाड़ियां दक्षिन पठार में नहीं पढ़ती है बंट 29 का से अंसर बताएं तो पिछली वीडियो में आपका एक कोशन पूछ गया था निमन मैं से कौन सी पहाड़ियां दक्षिन पठार में नहीं पढ़ती है तो यह आपकी राजमल पहाडिया, डी ओफनिस राइट, निम्र मैंसे कौन सी सभी सिंदू साइक नदियों में सबसे बढ़ी है, बंधर्टी कैसे अंसर बताएँ, जेलम, चिनाब, राभी, सत्लुज, बंधर्टी, तो वह आपकी चिनाब, बी ओफनिस राइट, निम्र मैंस किस रज्ज एक चंदन तेल के उतपादन में एक अदिकार है। 31 का से अंसर बताएं। निम्न मैसे किस रज्ज एका चंदन तेल के उतपादन में एक अदिकार है। 31 तो बोल्या आपकी करनाटक में, D oportunism right। कल्याहन्ण सोना, सोनाली का उच पैदावार वाली किसम है जल्दी से बताए 32 कल्यान सोना सोनाली का उच पैदावार वाली किसम है 32 तो वो आपकी गहूं की B of Nis भारत में चीनी के उतपादन में निम्न में से कों सरा जे अग्रेणी है 33 33 देखते हैं सबसे पहले कों इसका जैंसर पता पाता है यह सारे कोशन मैंने आपको जियोग्राफिक की कलास में कवर करवाय हुए 33 तो वो आपका उत्तर प्रदेश A of Nis राइड निम्न में से कों सा हवाई अड़ा भारत में सबसे उचाई पर स्तित है बन 34 निम्न में से कों सा हवाई अड़ा भारत में सबसे उचाई पर स्तित है तो वो आपका ले एरपोर्ट B of Nis राइड बिद्या सागर सेतु किस नदी पर बना है बन 35 बिद्या सागर सेतु किस नदी पर बना हुआ है तो यह बना हुगली A of Nis कौन सा राज्य भारत का सर्वदिक नगरिकृत राज्य है देखते हैं सबसे पहले कौन इसका से अंसर बता बाता है कोई भी परसन बीडियो को शेर नहीं कर रहा है प्लिस बीडियो को शेर जरूर कर दे बन 36 का से अंसर बता है तो वो आपके माराष्टर में स्योफनिस राज्य एक्स किरणों का सर्वदिक प्रयों कहां होता है 1-87 1-87 तो यह होता है इन सभी में ड्योफनिस राज्य बिलीचिंग पौडर है 1-88 1-88 का से अंसर बता है बिलीचिंग पौडर क्या है तो वो आपका केल्सियम ओक्सी कलोराईड Rectifier का निमन के रुपांतर में प्रयोग होता है BAN 39 तो ऐसे कोशन पूछे जा रहे हैं आपके साइंस के तो अगर आपने अभी तक 30 कदा से attend की होगी तो maximum बहुत बड़ा फाइदा होने वाला आपको आने वाले मातल एक्जाम के लिए BAN 39 की किस तरह से हमिरपूर बोर्ड की तरफ से कोशन पूछे जा जुके हैं अभी तक आपके जितने भी एक्जाम हुए है BAN 39 BAN 39 का सेंसर बताएं तो वह आपकी AC को DC में BAN 40 तो वह आपका नापके सयोजन BAN 40 is right निमन मैंसे कोंसा एक प्राक्रतिक रंजक है जल्दी से बताएं निमन मैंसे कोंसा एक प्राक्रतिक रंजक है BAN 41 तो वह आपका इंडिको BAN 40 is right पेपर एक उतपाद है जल्दी से बताएं BAN 42 का सेंसर बताएं BAN 42 तुड अपकर सैल लोज राइंग तो रशन बोड का त्यार की जाती है जो आपकी बोर्ड का होती है वो किससे त्यार की जाती है रशन तो यह की जाती है गियूँ मेश से बी ओफ्जन किसकी अनुप्स्तिती में रक्त का थक्का नहीं जमेगा बन फोर्टीफोर तो वह आपका कैल्सियम कई बार ऐसे कोशन आपके रिपीट लोग पूछे गए हैं हमिरपुर बोर्ड की तर्प से अगर आपने अभी तक सारी क्लासें अटेंड की होगी तो निम्न मैंसे कौन कभ अभी भी भारत का उप्रधान मंत्री नहीं था बन फोर्टी फार्ट वोत आपके जीहल नंदा बीओ अफशन उनेले का अंडबान और निखो बार दीप्समुः पर क्षेतरा दिका रहें रहा है refuse 146 निमन मैं से किस उच नेले का अंडमान और निकोबार दीपस्मूव पर खेत्रा दिकार है 146 निमन मैं से किस रज में विधान्सवा सदस्यों की सरबदिक संक्या है 147 यह आपके उत्तर प्रदेश में तो यह कोशन भी आपके कहीं बार रिपीटेड पूछा जा चुक है हमिरपूर बोड की तरफ से संग शास्तित प्रदेश किस के दुवारा प्रशास्तित होते हैं 148 यह होते हैं आपके राश्ट पति के दुवारा निउकत प्रशास्तित के माध्यम से डी ओफनिज राइट पंचायतों और नगरपालिकों के चुनाब कोन संचालित करता है बनफोटी नाइन तो ये करते हैं आपके राज्य निर्वाचन आयोग सी ओफनिस राइट निमन मैंसे कोंसा एक RVICS बंद नहीं है बन फिप्टी निमन मैंसे कोंसा एक RVICS बंद नहीं है बन फिप्टी तो यह आपकी Agriculture Refinance Corporation सी ओफनिस राइट भारत में पूंजी निर्मान का सरबदिक मातो पुंद सरोत कोंसा है बन फिप्टी वन भारत में पूंजी निर्मान का सरबदिक मातो पुंद सरोत कोंसा है बन फिप्टी वन तो बोई आपकी ग्रेलू बज़त ए ओफनिस राइट निमन मैंसे कोंसा एक RVICS शक्ति के अंदर नहीं है बन फिप्टी तू का से अंसर बताएं निमन मैंसे कोंसा एक RVICS शक्ति के अंदर नहीं है बन फिप्टी तू तो वो आपका चमेरा से ओफनिस राइट बिशब निबेश रिपोर्ट किसके दुवारा प्रकाश्चित की जाती है बन फिप्टी थ्री का से अंसर बताएं बिश्व निवेश रिपोर्ट किसके दुवारा प्रकार्षित की जाती है तो ऐसे कोशन बनेगे आपकी हमिरपुर बोर्ड की तरप से तो डेली साथ बज़े कलास होती है कोई भी परसन कलास को मिस न करें अगर आपको हिमाचल एक्जाम पास करना है तो पिछले कली आपकी T कमिशन एल्टी शास्त्री की एक्जाम डेट अनॉस्मेंट हो चुकी है तो अपनी स्टडी जारी रखें इस चैनल के मादिम से आपको बरपूर प्रयास किया जारा है एक्जाम करेक करने के लिए बन फिप्टी त्री का से अंसर बताएं तो वह आपकी अंकटांड सियोफन तो ऐसे कोशन पूछे जाएंगे आपके हमिरपूर बोर्ड की तरफ से तिब्बत के किस दिशा में हिमाचर पदेश तीत हैं बन फिप्टी सेबन तो यह आपकी पश्यम में सियोफनिस राइट कांगडा का शास को था जब मुम्मत तुगलक ने इस पर आक्रमन किया था ब आई मारा आपको वीडियो के अंत महीं मैं आपको यह कोशन करवा चुका हूँ तो वो थे प्रिस्वी चंद सियोफनिस राइट किस बर्ष में हिमाचल पदेश बिना विदान सभा के केंदर शास्य पदेश बना था बन फिप्टी नाइन देखते हैं सबसे पहले कोई इसका सेंसर बता पाता है तो वो थे आपके 1956 में माचल पदेश बिना विदान सभा के केंदर शास्य पदेश बना था शिमला जिले के निम्न मेलो मैंसे कोई सा एक रज्य मिला है बन 60 देखते हैं सबसे पहले कोई इसका सेंसर बता पता है बन 60 का सेंसर बता है तो बहुत आपका इस मैंसे कोई नहीं D of Nis, राइड धन के लिए नोकरी करो मैं कार कोई सा है 168 दन के लिए नोकरी करो मैं कोई सा कार का है 168 जल्दी से बता है दन के लिए नोकरी करो इसमें कोई सा कार का है तो यह आपका संपरदान योगिक शब्द किस से बना है 169 योगिक शब्द किस से बना है 169 तो यह बना गाईक से बंसेम्टी उथान का बिप्रिथार्तिक शब्द क्या होगा जल्दी से पताए पतन पतन उन्ती उनत बंसेम्टी का से एंसर बताए तो यह होगा उथान आज के लिए इतना ही अगरे वीडियो अची लगी हो तो प्लेज चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने बाले हर वीडियो की अप्रेट आपको समय समय पर मिलती रहे तो मिलते हैं अगरे वीडियो को साथ तब तक के लिए धन्यवाद